नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो कि आपके इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण के पार्ट से जुड़ा हुआ है। और टॉपिक आपका WORLD ENVIRONMENT DAY यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे WORLD ENVIRONMENT DAY पे। और ये WORLD ENVIRONMENT DAY आपका एवरी ईयर यानी कि हर वर्ष प्रतिवर्ष आपके 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। ये जो इवेंट है आपका एवरी ईयर 5 जून को क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। और देखा जाए तो पहली बार इस आपका जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट दिवस था, इस इवेंट को पहली बार सेलिब्रेट किया गया था, मनाया गया था आपका 1974 में। तो हम हिस्ट्री पे भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे WORLD ENVIRONMENT DAY पे, और साथ ही साथ हम 2020 के WORLD ENVIRONMENT DAY के थीम पे डिस्कस करेंगे और किस कंट्री को इस इवेंट का जिम्मा दिया गया है उस पे भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं और आपके साथ डिस्कस करते हैं WORLD ENVIRONMENT DAY पे। और देखिए, हम आपको ये भी बता दें कि WORLD ENVIRONMENT DAY यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है, आपको याद रखना है कि वैश्विक स्तर पर यानी विश्व के स्तर पर, विश्व लेवल पर, वर्ल्ड लेवल पर पर्यावरण की सुरक्षा यानी सिक्योरिटी के लिए लोगों में क्या करना, जागरूकता फैलाना, अवेयर करना लोगों को, किसके लिए, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए। इसी के लिए आपका हर वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पे स्पष्ट शब्दों में आपके लिए हमने लिखा है हिंदी वर्ड में, हिंदी भाषा में, ताकि आपको इससे जुड़ा हुआ टोटल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो देखिए आज का समय कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है और कोविड नाइन्टीन के कारण आज दुनिया भर में डिजिटल रूप में यानी कि आपका विश्व पर्यावरण दिवस 2020 यानी 2020 को 5 आपके जून को सेलिब्रेट किया गया। और हम आपको बता दें यहाँ पे आपका इतिहास है, हिस्ट्री है कि WORLD ENVIRONMENT DAY कब से स्टार्ट हुआ। देखिए उन्नीस सौ बहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी टू में संयुक्त राष्ट्र में मानव पर्यावरण यानी कि ह्यूमन इन्वायरमेंट पर आयोजित स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस या कहें कन्वेंशन या आपका स्टॉकहोम सम्मेलन के दौरान 5 जून को WORLD ENVIRONMENT DAY के रूप में पहचान दी गई। तो आपका स्टॉकहोम में एक आपका सम्मेलन हो रहा था किस पे? मानव और पर्यावरण पे के ऊपर। और उसी दौरान ये आपका 5 जून जो डे था उसको WORLD ENVIRONMENT DAY यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में पहचान दे दी गई। और आपका पहली बार देखा जाए 1974 में पहली बार यूएसए, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट आपका ऑफ अमेरिका के स्पोकेन, ठीक है, शहर में पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। और जिसका स्लोगन यानी कि जिसका नारा था ओनली वन अर्थ, ठीक है, ओनली वन अर्थ यानी कि केवल एक पृथ्वी। तो पहली बार याद रखिएगा जो थीम कहें या स्लोगन जो कहें WORLD ENVIRONMENT DAY का जो था वो 1974 में था, ओनली वन अर्थ, ओनली आपका केवल एक अर्थ, ये उस समय देखें तो स्लोगन दिया गया था। और कहा गया है कि अतः 1974 से प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस का आयोजन किया जाने लगा। तो 1972 में 5 जून को एक डे यानी कि एनवायरनमेंट डे के रूप में मनाए जाने का संकल्प या कहें कि एक कहें कि पहल किया गया, ठीक है, स्टॉकहोम सम्मेलन में 1972 में, ठीक है। लेकिन 1974 में 2 साल बाद ये आपका जो पहल की गई थी उसको क्या किया गया, एक्टिव रूप में उसको कार्यान्वित किया गया। तो आपको ये याद रखना है कि 1974 से ये आपका रेगुलर आपका वर्क करने लगा एवरी ईयर, एवरी ईयर के लिए। अब देखिए ऑब्जेक्टिव का यहाँ पे दिया गया है, ऑब्जेक्टिव क्या है, देखिए विश्व स्तर पर पर्यावरण की सुरक्षा के लिए जागरूकता फैलाने के मकसद से हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और हर साल अलग-अलग देशों को इस इवेंट के लिए क्या किया जाता है, मेजबानी करने के लिए अलग-अलग देशों को सेलेक्ट किया जाता है, चुना जाता है। अब देखिए आपका यहाँ पे है कि 2018 में विश्व पर्यावरण दिवस यानी भारत को पहली बार 2018 में विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि WORLD ENVIRONMENT DAY के अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम की मेजबानी करने का मौका मिला था। और तब इसका थीम क्या दिया गया, उस समय इसका देखें तो विषय दिया गया था बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन, यानी कि प्लास्टिक पॉल्यूशन को बीट करना, हराना। और बिल्कुल भारत ने इसके ऊपर वर्क किया और आज आपको इसका इफेक्ट ज़्यादा नहीं तो भी आपको कुछ मात्रा में दिखता होगा। इंडिया ने जो कहा उस पर कुछ ना कुछ इंडिया ने वर्क किया है। साथ ही साथ आपको बता दें कि 2019 में विश्व पर्यावरण दिवस की मेज़बानी इस WORLD ENVIRONMENT DAY के इवेंट का आयोजन करने का जिम्मा किसको दिया गया, चाइना को दिया गया, चीन को दिया गया। और उस समय उसने जो थीम रखा था उसने थीम दिया एयर पॉल्यूशन, ठीक है।
यानी कि वायु प्रदूषण। और चाइना ने इसके ऊपर कितना काम किया ये तो अब वही बता सकता है। अब हम इस पे ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे और आगे चलते हैं। अब देखिए WORLD ENVIRONMENT DAY 2020 पे हम डिस्कस करते हैं, ठीक है, WORLD ENVIRONMENT DAY 2020। लेकिन 2020 के ऊपर डिस्कस करने से हम बता दें कि स्टॉकहोम सम्मेलन की बात की है, तो थोड़ा उसका, उसको भी आप अपने दिमाग में रख लीजिए कि स्टॉकहोम सम्मेलन क्या था, इसके अंदर क्या चीज़ें हुई थी, ठीक है। आपको पता चल गया कि ये ह्यूमन इन्वायरमेंट के ऊपर आयोजित आपका सम-, आपका कॉन्फ्रेंस था, आपका कन्वेंशन था। लेकिन इसके अंतर्गत क्या चीज़ें आई थी हम बता दें। देखिए मूल जो चीज़ें हैं, स्टॉकहोम आपका सम्मेलन यानी कि स्टॉकहोम आपके स्वीडन में, ठीक है, स्वीडन में दुनिया भर के 119 देश ने स्टॉकहोम पर्यावरण सम्मेलन में क्या किया था, भाग लिया था, सब लोग इक-, इकट्ठा हुए थे। और जिसमें पर्यावरण क्षरण, मौसम परिवर्तन और मौसम आपदाओं पर नियंत्रण हेतु पर्यावरण सुरक्षा के संदर्भ में प्रथम वैश्विक स्तर पे प्रयास किया गया था इस स्टॉकहोम आपके कन्वेंशन में। तो ये आपको याद रखना है, यही मकसद था। अब आते हैं 2020 के WORLD ENVIRONMENT DAY के ऊपर। देखिए विश्व पर्यावरण दिवस की मेजबानी यानी 2020 के WORLD ENVIRONMENT DAY के, ठीक है, इवेंट की मेजबानी का जिम्मा कोलंबिया प्लस आपका जर्मनी, ठीक है, संयुक्त रूप से कोलंबिया और जर्मनी को इस इवेंट का जिम्मा दिया गया है, यानी कि जर्मनी और आपका कोलंबिया साथ मिलकर इसकी मेजबानी कर रहे हैं। और 2020 के जो आपका WORLD ENVIRONMENT DAY है उसका थीम है, ठीक है, उसका विषय है बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता। और जैव विविधता पे हम डिस्कस करेंगे लास्ट में कि जैव विविधता क्या है। देखिए थोड़ा सा अगर हम बता दें जैव विविधता क्या है, जीवों के विविधता ही जैव विविधता है, चाहे वो स्थलीय जीव हो, समुद्री जीव हो, जलीय जीव हो, ठीक है, जितने भी जीव हैं उनके अंतर्गत, जीवों के अंतर्गत, ठीक है, जीवों के अंदर भी बहुत सारे विविधता पाई जाती हैं और वही विविधता ही जैव विविधता कहलाती है। अगर देखें तो ये मेन अगर, अ, अर्थ लें तो इसका यही होता है। तो यहाँ पे जैव विविधता यहाँ पे थीम रखा गया है और यह थीम जैव विविधता संरक्षण यानी कंजर्वेशन के लिए तत्काल, ठीक है, प्रयास करने का आह्वान करती है। यानी कि जो जैव विविधता है जो नष्ट हो रही है, ठीक है, विविधताएं जो खत्म हो रही हैं जीवों की, उसके संरक्षण के लिए क्या करना, कदम उठाने के लिए, प्रयास करने के लिए, तत्कालीन प्रयास करने के लिए ये थीम आपको मोटिवेट करता है, फोकस करता है।
आगे कहा गया है कि जैव विविधता संरक्षण के लिए UNEP United Nation Environmental Programme और इसके सहयोगियों ने यूनियन यानी United Nation Decade on Ecosystem Restoration नाम की पहल लॉन्च करने जा रही है। यानी कि एक इनिशिएटिव है और ये एक कदम है, एक पहल है जो आपके जैव विविधता संरक्षण के लिए क्या करेगी, काम करेगी ये पहल। देखिए कहा गया है UN Decade on Ecosystem Restoration मानव और प्रकृति के बीच संबंधों को क्या करेगी, पुनर्स्थापित करेगी, रिस्टोर करेगी उसको। आपका ये UN Decade on Earth Restoration का मूल मकसद है। तो देखिए कहा गया है कि रिस्टोरेशन करने के लिए एक वैश्विक पहल है जिसका अवधि आपका 2020 से, ठीक है, सॉरी 2021 से 2030, 2021 टू 2030 तक रहेगी, यानी कि 10 वर्ष तक ये आपका चलेगा, आपका ये आपका यूएन डिकेड इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। तो यहाँ पे मानव और प्रकृति के बीच संबंध की बात की गई है, जो पुनर्स्थापित करने की बात की गई है, कही गई है यहाँ पे। तो क्यों मानव और प्रकृति ये एक साथ ही रहते थे, वास करते थे इस अर्थ पे, लेकिन प्रकृति दूर चली गई है और मानव दूर चला गया है, ठीक है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस काफ़ी बढ़ गया है। तो इस डिस्टेंस को कम करना 10 सालों में प्रकृति और मानव को नज़दीक लाने का प्रयास करना, ये आपका थीम, जो ये आपका पहल है UN Decade on Ecosystem Restoration, यही इसका मूल उद्देश्य है। अब आगे चलते हैं। अब हमने कहा कि आपका जैव विविधता, ठीक है, और पारिस्थितिकी, दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जिस पे हमने इस आपके WORLD ENVIRONMENT DAY के अंतर्गत जिक्र किया। तो इस पे भी चलिए कुछ चीज़ें हो जाएं, कुछ बातें इस पे भी हो जाएं। देखिए जैव विविधता क्या है, बायोडाइवर्सिटी क्या है। तो बायोडाइवर्सिटी हमने कहा कि जीवों के अंदर भी बहुत प्रकार की विविधता पाए जाते हैं। अगर हम कहें बंदर को आप देखते होंगे तो बंदर की प्रजाति जो हैं, ठीक है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग, ठीक है, प्रजातियों में भिन्नताएं पाई जाती हैं। एक ही बंदर का देखें तो जाति नहीं होती, उसमें अलग-अलग प्रजातियां उसमें होती हैं। तो यही आपका जैव विविधता यहाँ पे दर्शाती है। देखिए कहा गया है कि जैव विविधता को सभी स्रोतों यानी कि स्थलीय, समुद्री और अन्य जलीय परिस्थितियों यानी इकोलॉजी प्रणालियों और परिस्थिति पारिस्थितिक परिसरों में सहित पारिस्थितिक परिसरों यानी कि आवासों सहित जीवित जीवों के बीच परिवर्तनशीलता के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसमें प्रजातियों और पारिस्थितिक तंत्रों के बीच प्रजातियों के भीतर विविधता सम्मिलित होती है।
ठीक है, तो यहाँ आपका बायोडाइवर्सिटी हो गई, ठीक है, जीवों की विविधता की बात यहाँ पे हो गई, जो रेस हैं, ठीक है, उसके अंतर्गत जो विविधताएं हैं उसी को जैव विविधता हम कहेंगे। और यहाँ पे पारिस्थितिकी की बात की गई है तो पारिस्थितिकी को हम इकोलॉजी कहते हैं, और इकोलॉजी और इकोसिस्टम दो चीज़ें हैं, याद रखिएगा। इकोलॉजी और इकोसिस्टम को भी जानना आपको ज़रूरी है। आगे अगर ज़रूरत पड़ेगा आप कमेंट करेंगे तो हम आपको उसको भी लेके वीडियो में आएंगे आपके लिए। देखिए इकोलॉजी क्या है, देखिए इकोलॉजी जो है ग्रीक वर्ड का, ठीक है, देखें तो ग्रीक वर्ड से लिया गया है इकोलॉजी ये वर्ड। तो ग्रीक वर्ड क्या है, इकोलॉग, ठीक है, ई इकोलॉग है, और ये दो आपके शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। और इसको तोड़ते हैं तो इकोस, इकोस का मतलब होता है घेराव या आसपास का क्षेत्र, और लोगोस का मतलब है अध्ययन। तो इकोलॉग जो है, ठीक है, सॉरी ओइकोलॉग, हम इकोलॉग नहीं कहेंगे, ओइकोलॉग कहेंगे। तो ये ओइकोलॉग जो है इसका अर्थ आप देखें तो ये होता है आसपास के क्षेत्र का अध्ययन, जो आपके आसपास का जो आवरण है, जो इन्वायरमेंट है, उसी का अध्ययन आपका ये पारिस्थितिकी जो शब्द के अंतर्गत आता है। देखिए कहा गया है यह शब्द पारिस्थितिकी इकोलॉजी शब्द का आविष्कार जर्मन वैज्ञानिक हैकन यानी अर्नस्ट हैकन ने अठारह सौ छियासठ में किया गया, किया था। तो याद रखिएगा कहीं पे पूछा जाए कि इकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया, तो आपको याद रखना है जर्मन वैज्ञानिक अर्नस्ट हैकन ने अठारह सौ छियासठ ईस्वी में किया था। और अब पारिस्थितिकी पे बात कर लें, देखिए कहा गया है कि पारिस्थितिकी पर्यावरण अध्ययन का वह भाग है जिसमें हम जीवों, पौधों, जंतुओं और उनके संबंधों यानी आपस में जो रिलेशन है या अन्य जीवित जातियों या गैर जीवित पर्यावरण पर पारस, परस्पराधीनता के बारे में अध्ययन करते हैं। ठीक है, परस्पराधीनता के मतलब है आपका डिपेंडेंसी यानी कि आश्रय, यानी कि एक से, ठीक है, जुड़े हुए एक से दूसरे लोग जो आश्रित होते हैं, यानी कि आपका जैसे इकोसिस्टम की बात करें जिसमें आप देखेंगे पारिस्थितिक आपका प्राथमिक उपभोक्ता, सेकेंडरी आपका द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है, एक से दूसरे जो आपस में क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, आधारित होते हैं एक से दूसरे जीवित होने के लिए, अपना जीवन चलाने के लिए। जैसे कोई जानवर अगर घास के ऊपर निर्भर करता है, फिर जानवर के को कोई शेर देखें तो खाता है, तो उसके ऊपर निर्भर शेर करता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे जो आपका इकोसिस्टम है उसमें चीज़ें आ जाती हैं। तो पारिस्थितिकी यही है मूल रूप से यहाँ पे जो है कि ये क्या करता है, अध्ययन करता है क्या, डिपेंडेंसी, ठीक है, पर्यावरण में आपका जो संबंध है जिसमें आपका जीवित और गैर जीवित जो परस्पर पर्यावरण के अंदर जो परस्पर संबंधित हैं, डिपेंडेंसी हैं, उसके बारे में ये आपका अध्ययन करता है।
तो ये हो गया आपका जैव विविधता और आपका इको आपका सिस्टम। तो चलिए वीडियो बड़ा हो जाएगा और फटाफट इस वीडियो को ओवर करते हैं। और आज अगर आपको वीडियो में कोई दिक्कत हो तो ज़रूर बताइएगा, कहीं प्रॉब्लम हो तो ज़रूर फोकस करिएगा ताकि आगे हम उसको बेहतर तरीके से सुधारें, बेहतर तरीके से आपके लिए फिर से प्रेजेंट करें। तो चलिए जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।